दोस्तों कहते हैं कि ज़िंदगी में असफल होना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये असफलता ही आपको परफेक्ट बनने में हेल्प करती है। जी हाँ दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी देश के फ्यूचर डॉक्टर्स का। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो ऐसे बच्चों के लिए है जिनके इस बार NEETExam में स्कोर बहुत अच्छे नहीं आए हैं, या उनका फर्स्ट अटैम्प्ट था या फिर सेकेंड अटैम्प्ट था, और अब ऐसे बच्चों को लोग लूज़र बोल रहे हैं, उनकी फैमिली उनको सपोर्ट नहीं कर रही है। लेकिन जिस बच्चे के साथ ऐसा हुआ है उसका ड्रीम है कि वो MBBS करे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखें और अपनी फैमिली मेम्बर्स को भी इस वीडियो को दिखाएं। देखिए, एक एग्ज़ाम या दो एग्ज़ाम में अगर आप अच्छा नहीं कर पाते हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप लाइफ में बहुत अच्छा नहीं कर सकते हैं। जितने भी लोगों ने इतिहास लिखा है ना, सबको लाइफ में किसी न किसी फेज़ में ऐसा चांस आया है जब वो फेल हुए हैं, लेकिन उन्होंने अपनी गलतियों से सीखा। चाहे वो टाटा जी हों या उससे पहले मैकडोनल्ड्स हो, जिन्होंने भी मतलब अपना इतिहास लिखा है ना। चाहे आपको पता है लाइट का आविष्कार किसने किया था? अगर आपको ये पता है तो आपको ये पता होगा कि उस लाइट के आविष्कार से पहले उन्होंने 4000 टाइम एक्सपेरिमेंट किया था, तब जाकर वो सफल हुए थे। इवन जिन्होंने लाइट का आविष्कार किया था उनको उनके स्कूल के टीचर ने पढ़ाने से भी मना कर दिया था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ थॉमस अल्वा एडिसन की। ठीक है, तो आपने तो सिर्फ एक एग्ज़ाम या दो एग्ज़ाम दिया है, ठीक है। और बीइंग अ पेरेंट्स यार, जब आपका बच्चा फर्स्ट टाइम गिरता है चलते समय तो आप क्या करते हो, बेटा कोई बात नहीं, चींटी मर गई, आप उसको और प्रोत्साहित करते हो, वाह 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 वाह, चलो चलो चलो, आप कर लेते हो। तो फिर आप, अब आपका बच्चा जब आपको उसकी ज़रूरत है, जब आपके बच्चे को आपकी ज़रूरत है, तो आप क्यों उसको मोटिवेट नहीं करते हो? एक एग्ज़ाम दो एग्ज़ाम ख़राब होने से ये कहीं प्रूव नहीं होता कि आपका बच्चा जो है फेल्योर है, लूज़र है। देखिए, आपका बच्चा तब बेहतर कर सकता है और जब आप उसको सपोर्ट करें, आप उससे बोलें कि बेटा कोई बात नहीं, आपने अपना बेस्ट दिया, एग्ज़ाम है, होता रहता है। ठीक है, अब जिन बच्चों के साथ ऐसा हुआ है तो भाई एक बात ध्यान रखना कि silence is a best medicine. आप खुद किसी से जवाब ना दें, किसी का सुने नहीं, आपका काम है पढ़ना। देखिए, आपने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया, आपके नंबर डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ जो कुछ भी हैं, या फिर आपका सेकंड या थर्ड अटैम्प्ट था और आपके नंबर जो भी हैं दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, तीन सौ पचास, बेशक आपको इस बार MBBS नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एक सीख मिली है कि ज़िंदगी में जो है आपने कौन सी गलतियां की थी, आपने कौन से टॉपिक नहीं पढ़े थे, आपका कहाँ पे मिस्टेक हुआ था, उन सभी गलतियों को दूर कर लो, अच्छे से रिवीजन करो और नंबर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, सिलेक्शन आपका हो जाएगा। और आप सभी पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट है यार कि प्लीज़ आप अपने बच्चों को कोऑपरेट करो। अगर आपका बच्चा एक चांस मांग रहा है तो उसको दे दो और उसको जो है कहते हैं ना कि मोटिवेट करो कि बेटा तुम कर सकते हो, तुमसे हो सकता है। जिस दिन आपने मोटिवेट किया और आपके बच्चे ने अपना बेस्ट दे दिया, उस दिन इस दुनिया की कोई भी ताकत उसको हरा नहीं सकती है।
I hope guys कि आप मेरी बातों से सहमत होंगे। मैं आपको बहुत लेक्चर नहीं दूंगा क्योंकि ज़्यादा बोलना भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। मुझे ये पता है कि मैं अगर आपको एक बार जो आपकी पावर है वो रियलाइज़ करा दूंगा तो फिर आपको कोई भी व्यक्ति असफल नहीं कर सकता है। और जो लोग आज लूज़र बोल रहे हैं यही आपकी तारीफ़ करेंगे और आपके पास अपॉइंटमेंट लेके आपको दिखाने आएंगे कि भैया प्लीज़ मुझे मेरा ट्रीटमेंट कर दो, मैं बीमार हूँ। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो एक वादा कर लो अपने आप से कि कुछ भी हो, कितना भी पढ़ना पड़े, अब हम इतना पढ़ेंगे जब तक हमको MBBS नहीं मिल जाएगा और MBBS कर कर हम एक अच्छे doctor भी बनेंगे। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।